दोस्तों, इस वीडियो में हम एलईडी टीवी की backlight को repair करना सीखेंगे, वो भी बिना LED strip को चेंज किए हुए। और इसके लिए आपको किसी विशेष टूल की भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है, ये हम सिंपली अपनी सोल्डरिंग आयरन से ही करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हम इस LED strip की एक एलईडी को चेंज करेंगे, लेकिन नहीं दोस्तों, वो सॉल्यूशन थोड़ा ट्रिकी है और हर किसी से नहीं हो पाता। इस वीडियो में हम उससे भी आसान तरीका देखेंगे, जिसको देखने के बाद कोई भी एलईडी टीवी की backlight को repair कर पाएगा, भले ही उसे इलेक्ट्रॉनिक्स की ज़्यादा नॉलेज ना हो। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता रहेगा। और मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स को इतना आसान बना दूं कि आप अपने घर के ज़्यादातर अप्लायंसेज को खुद ही repair कर सकें। नमस्कार दोस्तों, inside tech चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, ये है एलईडी टीवी, जिसका पैनल हमने पहले ही हटा दिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आपका ज़्यादा समय भी बर्बाद ना हो। इसमें तीन LED strip लगी हुई हैं और एक स्ट्रिप पर छह एलईडी लगी हैं, तो टोटल इस हिसाब से इसमें 18 एलईडी लगी हुई हैं। वैसे दोस्तों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके टीवी में कितनी LED strip लगी हुई है और उन LED strip पे कितनी एलईडी लगी हुई है। सभी एलईडी backlight को टेस्ट करने का तरीका और उनको repair करने का तरीका सेम होता है। दोस्तों, इन backlight को टेस्ट करने के लिए हम इस एलईडी टेस्टर का यूज़ करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका मतलब हमें एक महंगा एलईडी टेस्टर खरीदना पड़ेगा। नहीं दोस्तों, इस एलईडी टेस्टर को आप सिर्फ पंद्रह रुपए में खुद ही बना सकते हैं। इस टेस्टर को कैसे बनाना है उस वीडियो का थंबनेल आपको इस वीडियो के एंड में दिखाई देगा। आप चाहें तो इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो चलिए अब इन लाइट्स को चेक करते हैं। सबसे पहले इन लाइट के कनेक्शन को हम सर्किट बोर्ड से अलग कर देंगे। ये इन लाइट का कनेक्टर है, इसको ऐसे हटा देंगे। दोस्तों, ये सभी LED strip सीरीज में जुड़ी होती है, तो पहले हम एक एक स्ट्रिप को ही चेक कर लेते हैं कि कौन सी स्ट्रिप सही है और कौन सी स्ट्रिप खराब है। सबसे पहले इस वाले पर नेगेटिव और पॉजिटिव के कनेक्शन टच करेंगे। देखिए, ये एकदम सही ग्लो कर रही है, इसका मतलब ये ठीक है। अब ये दूसरी वाली, ये भी ठीक है। अब दोनों को एक साथ जला कर देखते हैं। ये देखिए, दोनों एकदम ओके हैं। अब ये तीसरी वाली देखते हैं। देखिए, ये ग्लो नहीं कर रही है, इसका मतलब इसी में कोई एलईडी खराब है। तो इसमें अब हमें एक एक एलईडी को चेक करना होगा। दोस्तों, सभी स्ट्रिप पर कनेक्टर के पास ऐसे नेगेटिव और पॉजिटिव के निशान बने होते हैं, जिससे आपको ये पहचानने में आसानी रहेगी कि पॉजिटिव प्रोब कहाँ लगानी है और नेगेटिव प्रोब कहाँ लगानी है। अब देखते हैं एक एक एलईडी को कैसे टेस्ट करना है। दोस्तों, इन LED strip पर ये जितनी भी एलईडी लगी होती हैं, ये सारी की सारी सीरीज में लगी होती हैं। तो स्ट्रिप के जो इनपुट पॉइंट है उसमें से एक पॉइंट तो नेगेटिव हो या पॉजिटिव पहली एलईडी में चला जाएगा, उसके बाद दूसरी में, तीसरी में, चौथी में, पांचवी में, जितनी भी एलईडी लगी होंगी उनमें ऐसे सीरीज में चलती जाएगी और लास्ट वाले एलईडी से कनेक्शन दूसरे वाले पॉइंट पर जाएगा। अब ये इस तरह से भी हो सकती हैं और इस तरह से भी हो सकती हैं।
अब यहाँ देखिए, मैं इस स्ट्रिप पे आपको दिखाता हूँ, ये कनेक्शन इस वाली एलईडी के अंदर गया हुआ है और दूसरा वाला जो कनेक्शन है वो देखिए यहाँ साइड से ये जो पतला सा जो ट्रैक आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखने पे दिखेगा, ये ट्रैक लास्ट वाली एलईडी के लास्ट वाले पॉइंट पे गया हुआ है। तो इस तरह से ये LED strip में सीरीज बनती है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कुछ LED strip में तो एलईडी को टेस्ट करने के लिए टेस्टिंग पॉइंट बने होते हैं, लेकिन कुछ में पॉइंट नहीं बने होते हैं। तो उसमें जो ये ऊपर पेंट की परत है, इस पर आप प्रोब को थोड़ा जोर से दबा के हिलाएंगे तो आपकी प्रोब कॉपर प्रिंट पर टच कर जाएगी। ये है इसका पॉजिटिव पॉइंट और दूसरी साइड में इसका है नेगेटिव पॉइंट। तो यहाँ पर हम प्रोब को थोड़ा सा टाइट दबाएंगे तो वो कॉपर प्रिंट से टच हो जाएगी। ये देखिए, ये एलईडी हमारी एकदम सही है। अब इससे आगे देखते हैं, ये दोनों ठीक हैं। अब इससे आगे देखते हैं, अब तीनों ठीक हैं। अब इससे आगे देखते हैं, ये देखिए अब ग्लो नहीं हुई, कोई भी एलईडी ग्लो नहीं हुई। इसका मतलब इस चौथी वाली एलईडी में प्रॉब्लम है। देखिए एक एक करके भी देखें तो ये तीसरी जल रही है लेकिन चौथी नहीं जल रही है। इससे आगे देखिए ये पांचवी और छठी भी जल रही है और इनको हम एक एक करके भी जला के देख रहे हैं, तब भी ये ग्लो हो रही है। पर ये चौथे नंबर वाली एलईडी ही ग्लो नहीं कर रही है। इसका मतलब ये कंफर्म है कि ये खराब है। दोस्तों अब करते हैं इसका सॉल्यूशन। इसके सॉल्यूशन के लिए दोस्तों हमें चाहिए एक एलईडी। तो मेरे पास एक ये पुरानी LED strip पड़ी हुई है जिसका लेंस का साइज भी यही है और एलईडी की वोल्टेज भी तीन वोल्ट ही है। ये पुरानी स्ट्रिप है, इसमें भी कोई ना कोई एलईडी खराब होगी। तो पहले हम इसको टेस्ट कर लेते हैं इसमें कौन-कौन सी एलईडी ठीक है और कौन-कौन सी खराब है। एक तो ये देखिए, सबसे पहली वाली ही नहीं जली, लेकिन दूसरी वाली जल रही है, ये तीसरी भी जल रही है, ये चौथी भी जल रही है और ये पांचवी भी जल रही है। मतलब ये पहली वाली एलईडी को छोड़ के बाकी सब एलईडी इसमें ठीक है। तो हम इस वाली एलईडी को ही स्ट्रिप के साथ कट कर लेंगे। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे पास तो खराब LED strip नहीं है, तो एक एलईडी चेंज करने के लिए भी हमें तो स्ट्रिप को खरीदना पड़ेगा। नहीं दोस्तों, जिस तरह से मैंने ये एक एलईडी इसमें से कट करके निकाली है, इसी तरह से कटी हुई एलईडी भी स्ट्रिप के साथ ऑनलाइन अवेलेबल है। आप गूगल पर सर्च कीजिए, आपको इस तरह की कटी हुई LED strip मिल जाएगी। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा जहां से आप इस तरह की एलईडी मंगवा सकते हैं। बस आपको ये देखना है कि आपकी एलईडी टीवी में जिस साइज के लेंस की LED strip लगी हुई है उसी साइज की आप LED strip को चूज करें और उसकी वोल्टेज भी, क्योंकि LED strip में थ्री वोल्ट की एलईडी भी लगी होती है और सिक्स वोल्ट की एलईडी भी लगी होती है। तो जिस तरह की आपकी बैकलाइट में एलईडी लगी हुई है उसी तरह की आप बैकलाइट की एलईडी को चूज करें और उसे ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। तो आप ये कैसे कंफर्म करेंगे कि आपकी स्ट्रिप में जो एलईडी लगी हुई है वो कितने वोल्ट की है? तो दोस्तों इसका भी एक तरीका है, देखिए मैं बताता हूँ कैसे। आप मल्टीमीटर लीजिए, उसकी पॉजिटिव प्रोब और अपने टेस्टर की पॉजिटिव प्रोब एक साथ मिला लीजिए। इसी तरह से मल्टीमीटर की नेगेटिव प्रोब और अपने टेस्टर की नेगेटिव प्रोब दोनों को इनको भी मिला लीजिए और अब आप एलईडी को टेस्ट कीजिए और देखिए मीटर पे क्या रीडिंग आ रही है। अगर ये रीडिंग दो से तीन वोल्ट के बीच में आए तो इसका मतलब है एलईडी तीन वोल्ट की है, और अगर ये रीडिंग 5 से 6 वोल्ट के बीच में आए तो इसका मतलब है ये एलईडी 6 वोल्ट की है। देखिए ये 3 वोल्ट की एलईडी है। ऐसे ही मैं दूसरी को चेक करता हूँ। ये देखिए ये 6 वोल्ट की एलईडी है। तो देखा आपने, इसको चेक करना बहुत आसान है। चलिए अब इस एलईडी को हम अपनी स्ट्रिप पे लगाते हैं। इसके लिए सबसे पहले पुराने वाली एलईडी के लेंस को हटा देंगे और पुरानी वाली एलईडी को भी अच्छी तरह से खुरच के निकाल देंगे। वहाँ पे उसका कोई भी कनेक्शन नहीं रहना चाहिए। देखिए इस तरह से दोनों कनेक्शन बिल्कुल अच्छी तरह से ओपन हो जाएं। अब देखिए दोनों ट्रैक पूरी तरह से ओपन हो चुके हैं। अब दोस्तों ये जो LED strip है इसके नीचे देखिए इंसुलेशन लगा हुआ है या नहीं, क्योंकि कुछ स्ट्रिप एल्यूमिनियम की होती हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए एलईडी के पॉइंट अब हमने जैसे खुरचे हैं तो यहाँ बिल्कुल ओपन है। इसके ऊपर अगर हम सीधे ही एल्यूमिनियम स्ट्रिप वाली एलईडी लगा देंगे तो वो ये दोनों पॉइंट आपस में शॉर्ट हो जाएंगे और ये एलईडी ग्लो नहीं करेगी। तो इन दोनों के बीच में आप हीट रेजिस्टेंट टेप का यूज कर सकते हैं इंसुलेशन के लिए, लेकिन हमारे पास जो ये LED strip है ये ऑलरेडी ही इंसुलेटेड है। एलईडी को चिपकाने से पहले हम एक बार फिर से कंफर्म कर लेंगे नेगेटिव और पॉजिटिव किस साइड में है। ओके, इसकी डायरेक्शन ठीक है। अब इसको यहाँ पे फेविक्विक से पेस्ट कर देंगे। अब करने हैं इनके कनेक्शन। तो दोस्तों कनेक्शन करने के लिए इसके ऊपर जो सोल्डर मास्क लगा हुआ है उसको हम थोड़ा-थोड़ा स्क्रैच कर लेंगे दोनों ही स्ट्रिप से, और अब इस तरह से इनके कनेक्शन सोल्डर कर देंगे। ये देखिए अब हमारी ये एलईडी ग्लो हो रही है। अब हम इसको सभी के साथ जला के देखेंगे। ओके, ये अब भी ग्लो हो रही है। और अब हम पूरी स्ट्रिप को चेक करेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल ओके हो गई है। तो देखा दोस्तों आपने, आप बिना पूरी LED strip चेंज किए अपने टीवी के बैकलाइट को इजीली repair कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहेगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी ही यूज़फुल वीडियो मिलती रहेंगी। अच्छा दोस्तों, अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।